हाव रूफीक्स सैमसंग एफ-41 हेंग और रिस्टार्ट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर हेंग और रि बाइस सैमसंग का वो भी अगर हेंग हो जाते हैंग होने के बाद आपने रिस्टार्ट भी हो जाते तो यह किस तरीके का प्रॉब्लम है ठीक और आपको कैसे यह प्रॉब्लम फिक्स्ट करना होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको सॉलुशन बताने वालो वीडियो को तक देखें जो भी सॉलुशन में आपको उसको फोलो करें आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेसेज करें तो चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों जो हैंक एंड रिस्टार रॉब्लम है ठीक है तो उसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले टिस्तोरेच मेशेज क्लाप करना ओगा इस्तोरेच को क्लीन कीजिए और मुबाल पे कई सरे अप्लिकेशन से उसको डिलेट कीजिए ठीक है बहुत बढ़ा अप्लिकेशन साब यूस करते तो उसका ड एप्लेकेशन जैसे की कोई अन्नों वेबसाइट से इंट्रॉल किया हुआ एप्लेकेशन ठीक है तो उनको डिलेट कीजिए और अपने स्पेस को फ्री आप कीजिए उसके बार माई फाइल पर जाए और यहाँ भी दोस्तों इस तोरेज को फ्री आप कीजिएगा ठीक है जब तो इस तोरेज आपका 40-30% हो जाएगा तब आपनी मोबायल सौफ़व WeSer को अपडेट करेंगे मोबायल सफ़व We could update होने साधी साथ आपका प्र प्रॉल्बीम स्वर्फ हो जाएगा तो हैंग और रिस्टार्ट का जो इश्यू है आप इसी तरीके से फिक्स सकते हैं तो यह solution को आप follow करके देखे problem solve हो जाना चाहिए अगर solve हो जाता है तो अच्छी बाद है अगर इसके बाद भी problem आते हैं तो आपको जाना है general management reset and then factory data reset ठीक है factory data reset पे जाके आपको directly mobile reset कर देना है जैसे reset करोगे आपका problem solve हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तो आप अपने hang and restart problem को fix कर सकते हैं तो जितना भी मैंने आपको solution बताया दोस्तो उसी को follow किजेगा तो आपका problem solve हो जाएगा आपको कोई भी डिक्कते बात में नहीं होगा ठीक है तो जो possible solution था मैंने आपको वही बताये तो आप भी उसी को follow कर लेना उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा thanks for watching